नमस्कार, बिहार तक देख रहे हैं आप और हम हैं रिशी राज पटना का गोल घर क्यों बना है? क्या आपने कभी सोचा है? पटना का गोल घर बनाने के पीछे मकसद क्या रहा होगा? पटना का गोल घर मशूर क्यों है? उसे बनाने का आदेश किस ने दिया होगा और उसे बनाया किस ने होगा कितने दिनों में बनाओगा पटना का गोलगर ऐसी तमाम बाते जो आपको नहीं पता है वो हम इस वीडियो में बताएंगे आपको पटना का गोलगर यानि उसका A to Z अगर आप पटना का गोल घर नहीं गये हैं तो आपने क्या मिस्किया अपने जीवन में हम ये भी बताएंगे आपको इस वीडियो में तो बने रही है हमारे साथ और देखिए पटना के गोल घर की तमाम खासियते हैं 29 मीटर की उचाई से अगर आपको कोई पटना का खुबसूरत जगा दिखा सकता है तो वो पटना का गोल घर है पटना का गोलगर उसकी कई खासियते हैं पटना के गोलगर के उचाई से आप पटना के एतिहासिक गांधी मैदान को देख सकते हैं आप गंगा जी को देख सकते हैं और तमाम पटना की खुबसूरती को आप 29 मीटर की उचाई से निहार सकते हैं ये मौका आपको कहीं और से नहीं मिलता है एक वक्त था जब पटना शहर को लोग गोलगर पर चढ़कर देख लेते थे हाला कि अब वक्त बदला है कंक्रीट के जंगल खड़े हो गए है और कई खूबसूरत चीजे इमारतों के पीछे ढग गई है पटना के गोलगर में सबस गोलगर है जहां कोई पिलर का सपोर्ट नहीं लिया गया है गोलगर की सरपीली सीडियू से उपर तक का सफर को पूरा किया जा सकता है जो इमारत के चारो ओर फैला है दिसंबर 2017 में इस इमारत को नया रूप दिया गया बिहार के मुख्य धरोरों में से एक है गोलगर जो पटना को प्राचीन समय से गौर्मानवित करता आया है गोलगर क्या है जिसका शाब्दिक अर्थ है गोलगर इस एतिहासिक इमारत की संरचना अध्भुत है इसमें कोई खंभा नहीं होने के कारण ये चारो ओर से गुलकार मोटी दिवारों से बना है इसलिए इसका नाम प शूर है लेकिन गोलगर को बनाया किस ने क्या आप ये जानते हैं कि पटना के गोलगर को किस ने बनाया दरसल उसे बनाने वाला एक विदेशी था गोलगर की चोड़ाई 129 मीटर है और लंबाई 29 मीटर चुकि इसमें कोई इस्तम नहीं है तो इसकी दिवारे जो है वो 3.6 मीटर मोटी है गोलाकार आकरिती के कारण इसके तुलना मुहम्मद आदिल शाह के मकबरे से की जाती है सबसे खास बात इस गोलगर की जो है वो ये है कि गोलगर में अगर आप कोई बोली बोलते हैं या अब जब आवाज निकालते हैं तो वो एक आवाज 27 से 32 बार तक भू नाया ही क्यों गया इसकी जरूरत क्यों पड़ी तो वो भी जान लीजिए दरसल इसके पीछे की वज़ा है अनाज का भंडारन जी हां 1770 में भयंकर आकाल आया था जिसमें अनाजों की भारी कमी हो गई थी उसको देखते हुए ततकालीन गवर्नर जनरल वरेन हिंस्टिंग जन ले ब्रिटिस सेना के लिए अनाज भंडार करने के लिए इस भावन के निर्मान का आदेश दिया था ब्रिटिस इंजिनियर कैपन जौन गाद्स्टिन ने तीश महीनों के अथक प्रयासों से इस इमारत का निर्मान 1786 में करवा दिया था ये इमारतילa 1400 अनाज भंडार आप इसके उपरी सिर्य तक पहुंच सकते हैं जहां से शहर का एक बड़ा हिस्सा दिखाई देता है पटना के गोलगर की एक और खासियत है पटना का गोलगर जो है उसके उपर के 3 मीटर जो है वहाँ इटो का इस्तमाल नहीं हुआ है बलकि उपर के 3 मीटर सिर्फ पथरों से बनाए गए है पटना का गोलगर कुछ सालों तक ऐसे ही विरान पड़ा रहता था लेकिन कुछ सालों बाद जब सरकार की नीन टूटी तो सरकार ने अब वहाँ पर गार्डेन डेवलप कर दिया है लोग आते हैं, गार्डेन रे बैटते हैं, गोलगर देखते हैं और कई तस्वीरे खिचवाते हैं और अपने साथ उसे याद की तरह सजो कर रखते हैं लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था लोग आते थे, गोलगर देखते थे और खाली हाथ चले जाते थे अब गोल घर के पास लेजर शो की भी वबस्ता है, लोग आते हैं, लेजर शो का भी आनंद लेते हैं तो ऐसे में हम तो यही कहेंगे कि गोल घर जब आप पटना जाईए, गोल घर को जरूर घूमिए क्योंकि पटना का जो गोल घर है, वो सिर्फ पटना की विरासत नहीं है, वो पूरे बिहार की विरासत है और उसे धरोहर की तरह सजा कर रखने में तमाम कोशिशे की जा रही है अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है, तो वीडियो को सेयर करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल बिहार तक को और लाइक का बटन दबाईए, सब्सक्राइब जब करिए तो बेल आइकन की घंटी जरूर बजा दीजिए, नमस्कार